नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. अगर हम कहें कि भाजपा सरकार का एक नालायक देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी सीबीआई का नया डायरेक्टर होने जा रहा है तो आपको कैसा लगेगा? जाहिर सी बात है अजीब लगेगा, लेकिन अजीब किस बात पर लगेगा? नालायक के सीबीआई डायरेक्टर होने पर या सीबीआई डायरेक्टर को नालायक कहने पर? दोनों ही सूरत में जोर नालायक पर ही होगा। तो सुनिए, ये नालायक शब्द कोई मेरा दिया हुआ नहीं है। कर्नाटक में कांग्रेस की विजय अभियान के सूत्रधार रहे डी शिवकुमार का दिया हुआ है। जरा इस कहानी को अंत तक देखिए और समझिए कि राजनीति की बिसात पर स्वामी भक्ति की भूमिका कितनी बड़ी होती है। जिस आदमी के खिलाफ एफआईआर होने वाली थी उसे भाजपा की करारी हार के बावजूद देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी का मुखिया बना दिया जाता है। इसका दूसरा मतलब यह हुआ कि कर्नाटक की कांग्रेस सरकार को पहले दिन से सीबीआई सीबीआई खेलना पड़ेगा और खेल बल्कि शुरू हो चुका है। याद कीजिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 अप्रैल को सीबीआई की स्थापना के 60 साल पूरे होने पर आयोजित कार्यक्रम में क्या कहा था। उन्होंने 25 मिनट के संबोधन में जो बात बार-बार कही थी वो ये कि आपको कहीं पर भी रुकने की जरूरत नहीं है। जानता हूं आप जिनके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं वो बेहद ताकतवर लोग हैं, बरसों तक वो सरकार और सिस्टम का हिस्सा रहे हैं।
आज देश में करप्शन के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए राजनीति की इच्छा शक्ति में कोई कमी नहीं है। आपको कहीं पर भी हिचकने, कहीं रुकने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं जिनके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं वो बहुत ताकतवर लोग हैं, बरसों बरस तक वो सरकार का, सिस्टम का हिस्सा रहे हैं।
जाहिर सी बात है सीबीआई भाजपा के किसी कारिंदे के खिलाफ तो एक्शन ले नहीं रही है, वो एक्शन ले रही है विपक्ष के नेताओं के खिलाफ, खासकर कांग्रेस के खिलाफ। अब जरा खेल को समझिए। कांग्रेस कर्नाटक में बीजेपी को धूल चटाकर 13 मई को कर्नाटक की सत्ता में आती है और नतीजे आने के अगले ही दिन मोदी कर्नाटक के डीजीपी को सीबीआई का डायरेक्टर बना देते हैं। जी हां, कर्नाटक के डीजीपी प्रवीण सूद को सीबीआई का नया डायरेक्टर बना दिया गया है। और जल्दबाजी देखिए, छुट्टी का दिन होने के बावजूद केंद्र सरकार ने इतवार को उनकी नियुक्ति का आदेश जारी किया।
ये वही प्रवीण सूद हैं जिन्हें कर्नाटक विधानसभा चुनाव का कैंपेन शुरू होने से पहले 14 मार्च को कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डीके शिवकुमार नालायक कहते हैं। शिवकुमार ने कहा था कि प्रवीण सूद राज्य के डीजीपी होने के लायक हैं ही नहीं। वो तीन साल से डीजीपी हैं, लेकिन भाजपा कार्यकर्ता की तरह काम करते हैं। उनके खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए और कुर्सी से हटाकर उन्हें गिरफ्तार किया जाना चाहिए। लेकिन जिसको गिरफ्तार करने की तैयारी थी वो सीबीआई डायरेक्टर हो चुके हैं और अब वो कर्नाटक सरकार या देश में किसी भी सरकार में भ्रष्टाचार के खिलाफ जांच बैठा सकते हैं। शिवकुमार ने आरोप लगाया था कि सूद ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर 25 केस दर्ज किए, लेकिन भाजपा नेताओं पर एक भी केस दर्ज नहीं किया। हमने चुनाव आयोग से भी इसकी शिकायत की है। शिवकुमार ने कहा था कि चुनाव के बाद कांग्रेस की सरकार बनी तो सूद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और जैसे ही कर्नाटक में बीजेपी की दुर्गति हुई, मोदी सरकार प्रवीण सूद को लेकर फिक्रमंद हो जाती है। इसके पहले कि नई सरकार अपना काम शुरू करती, उन्हें बंगलुरु से हटाकर दिल्ली बुला लिया जाता है, वो भी सीबीआई का डायरेक्टर बनाकर। मतलब जिसकी गिरफ्तारी होने वाली थी, अब वो देश के किसी भी हिस्से में जांच बैठा सकता है। अगर शिवकुमार के आरोपों का विश्लेषण करें तो क्या इसका सीधा सा मतलब यह है कि प्रवीण सूद भाजपा का जो काम कर्नाटक में डीजीपी के तौर पर कर रहे थे, वही काम वो भाजपा के एजेंट के तौर पर पूरे देश में करेंगे? विपक्ष पर कहर बनकर टूटना और भाजपा के अंधेर का बचाव करना, देखिए आरोप तो यही है। मोदी ने सिर्फ एक महीने पहले इस बात की खुली छूट दी थी। उनका इशारा था कि सीबीआई की जिम्मेदारी है देश में सबसे ज्यादा समय तक सिस्टम का हिस्सा रहे लोगों को सबक सिखाए, और इस काम के लिए प्रवीण सूद से बेहतर कोई आदमी नहीं हो सकता था। कमाल की बात तो यह है कि सूद मई 2024 में रिटायर हो रहे थे। वो 1986 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं, लेकिन सीबीआई का डायरेक्टर बनाए जाने के साथ ही उनका कार्यकाल मई 2025 तक बढ़ गया। दो साल का कार्यकाल होता है। सीबीआई के मौजूदा डायरेक्टर सुबोध कुमार जायसवाल का कार्यकाल 25 मई को खत्म हो रहा है और माना जा रहा है कि उसी दिन सूद कुर्सी संभाल लेंगे। प्रवीण सूद को लेकर जरा भाजपा की चिंताएं देखिए, समझिए। 13 मई को नतीजे आने शुरू होते हैं। दोपहर तक तय हो जाता है कि बीजेपी साफ हो चुकी है। उसी दिन शाम को नए सीबीआई डायरेक्टर के चयन के लिए प्रधानमंत्री बैठक बुला लेते हैं। इस बैठक में देश के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी भी शामिल होते हैं। सूत्रों के मुताबिक बैठक में सीबीआई डायरेक्टर के पद के लिए तीन आईपीएस अधिकारियों की लिस्ट सामने रखी जाती है। कर्नाटक के डीजीपी प्रवीण सूद, मध्य प्रदेश के डीजीपी सुधीर सक्सेना, वो भी बीजेपी शासित, और दिल्ली के फायर सर्विस, सिविल डिफेंस और होमगार्ड्स चीफ ताज हसन।
ताज हसन की कहानी आगे बताएंगे, लेकिन अभी जान लीजिए कि प्रधानमंत्री प्रवीण सूद का नाम आगे बढ़ाते हैं, उनके नाम पर दिलचस्पी दिखाते हैं और सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ इस पर मुहर लगा देते हैं। लेकिन लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी सूद के नाम पर ऐतराज जताते हैं। बावजूद इसके दो बनाम एक के बहुमत से प्रवीण सूद को सीबीआई का डायरेक्टर चुन लिया जाता है। अब जरा प्रवीण सूद का इतिहास, भूगोल भी समझ लीजिए। वो मूल रूप से हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा के रहने वाले हैं, लेकिन पले बढ़े दिल्ली में हैं। उनके पिता ओम प्रकाश सूद दिल्ली सरकार में क्लर्क थे, जबकि मां कमलेश सूद दिल्ली के ही सरकारी स्कूल में पढ़ाती थी। सूद की शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के सरकारी स्कूल से ही हुई है। इसके बाद उन्होंने आईआईटी दिल्ली से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीटेक की डिग्री ली और 1986 में केवल 22 साल की उम्र में आईपीएस बन गए। उन्हें कर्नाटक कैडर मिला। नौकरी करते हुए ही उन्होंने आईआईएम बंगलुरु से पब्लिक पुलिस मैनेजमेंट में एमबीए किया। उनकी गिनती भाजपा के चहेते अफसरों में होने लगी। उसके कार्यकाल में ही उन्हें कई पदक और पुरस्कार मिले। भाजपा की सरकार ने ही उन्हें जून 2020 में कर्नाटक का डीजीपी बनाया था। आरोप है कि कर्नाटक का डीजीपी बनते ही उन्होंने कांग्रेस के लोगों के खिलाफ पूरे राज्य में धड़ाधड़ मुकदमे दर्ज कराने शुरू किए, जबकि संगीन आरोपों के बावजूद उन्होंने भाजपा के कार्यकर्ताओं और नेताओं पर हाथ डालने से परहेज किया। कांग्रेस कहती है कि नरेंद्र मोदी ने उन्हें सीबीआई का डायरेक्टर बनाकर इसी का एहसान चुकाया है और न केवल एहसान चुकाया है बल्कि उन पर अपने अभियान को आगे बढ़ाने का जिम्मा भी सौंपा है। आपको बता दें कि सीबीआई डायरेक्टर के चयन के लिए प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और लोकसभा में विपक्ष के नेता की मीटिंग में नाम फाइनल होता है। इसके बाद गृह मंत्रालय से हरी झंडी मिलने के बाद department of personnel and training आदेश जारी करता है, नोटिफिकेशन जारी करता है। अब आइए शॉर्टलिस्ट किए गए तीनों आईपीएस अधिकारियों में इकलौते मुस्लिम चेहरे ताज हसन पर। हसन दिल्ली पुलिस के सबसे तेज तर्रार आईपीएस अधिकारियों में गिने जाते हैं। वो दिल्ली पुलिस के प्रवक्ता भी रहे। इसके अलावा राष्ट्रमंडल खेलों में बेहतरीन मैनेजमेंट के लिए उन्हें राष्ट्रपति से सम्मानित भी किया गया है। हसन स्पेशल कमिश्नर के ओहदे तक पहुंचे और उन्हें कमिश्नर बनाए जाने की पूरी उम्मीद थी, लेकिन दिल्ली पुलिस का कमिश्नर होने के लिए सीनियरिटी लिस्ट में होने के बावजूद उनको यह जिम्मेदारी नहीं दी गई। क्यों? मोदी सरकार ने उन्हें कमिश्नर तो नहीं ही बनाया, उन्हें एक्टिव पुलिसिंग से हटाकर फायर सेफ्टी और होमगार्ड्स जैसे महकमे में भेज दिया। कहा जाता है कि ताज हसन को मोदी सरकार ने इस बात की सजा दी कि उनके सगे भाई तनवीर हसन बिहार के बेगूसराय से आरजेडी के टिकट पर गिरिराज सिंह के खिलाफ चुनाव लड़े थे। सोच कर देखिए, प्रवीण सूद को इनाम और ताज हसन को सजा, और दोनों के पीछे राजनीति। कमाल की बात है ना।
इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।